अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स, चिकन मेथी। ये इतनी ज़बरदस्त बनकर तैयार हो जाती है ना चिकन मेथी, आप एक बार ट्राई करोगे ना, हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह आप इसे दोबारा ज़रूर ट्राई करना चाहोगे फ्रेंड्स। इतना लाजवाब इसका टेस्ट होता है, बहुत ही उम्दा बनकर तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। तो बने रहिएगा झटपट ये मेथी की भाजी अगर आपको इस तरह से चिकन में बनाना हो, बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़ेदार भाजी आपको खाना हो तो हमारे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना फ्रेंड्स। तो चलिए फटाफट रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देर किए हुए। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कढ़ाई में हमने दो प्याज डाली है बड़ी बड़ी साइज़ की, इसको चॉपर में डालकर हमने चॉप कर लिया था। तीन से चार चम्मच ऑयल डालेंगे, ऑयल ज़्यादा ही जाता है फ्रेंड्स, ज़्यादा ऑयल में भाजी बहुत ही टेस्टी बनती है। फिर भी आपकी मर्ज़ी है, आपको कम करना हो तो आप कम भी कर सकते हो। हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट इस तरह से फ्रेश तैयार कर लीजिए और ये ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच फुल भर कर ऐड किया है, जो खाने वाले चम्मच होते हैं उतना हमने फुल भर कर ऐड किया है। आपके यहाँ पर किस तरह से पसंद किया जाता है वो हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिए। हमने दो चम्मच यहाँ पर हरी मिर्च लहसुन का पेस्ट ऐड किया, कच्चा जाने तक इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देख लीजिए बहुत ही अच्छे से इसको फ्राई करना है। यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रखिए, हरी मिर्च का कच्चापन ख़त्म होना चाहिए। तो अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिएगा आप। तो ये देख लीजिए आपको नज़र आ रहा ना, इतना हमने इसको फ्राई किया है, तो कच्चापन नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा हाफ़ के जी चिकन धोकर छन्ने में रख दिया था हमने, और ये हमने बोनलेस हड्डी के साथ साथ में ही लिया है, बोनलेस नहीं लिया है, मतलब हड्डी वो सब मिक्स है इसके अंदर। तो इसमें बहुत ही टेस्टी मतलब भाजी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपको बोनलेस लेना तो आप बोनलेस भी ले सकते हो, नहीं तो इसके साथ इस तरह से मिक्स लोगे ना हड्डी वगैरह के साथ तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक इसको मिक्स कर लेंगे, ताकि जो हमने हम हरी मिर्च फ्राई की ना वो जलना नहीं चाहिए। तो फटाफट ये इसका जूसेस निकलेंगे ना चिकन के, तो वो जलेगा नहीं। यहाँ पर हमने ऐड किया है अदरक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भरकर, खाने वाला जो चम्मच होता है ना उतना भरकर एक चम्मच ऐड किया है। इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, कच्चापन ख़त्म होने तक फ्राई करना है। तो ये देख लीजिए कलर भी चेंज हो चुका है। और अभी आप देख लीजिए चार से पाँच मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे। तो चलिए इसके अंदर हल्दी पाउडर और नमक डाल देते हैं। तो नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। और इसको हमको बहुत अच्छे से पकाना है, अच्छे से फ्राई करना है। उसके बाद हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर वीडियो को ध्यान से देखिए आप लोग कि आपको चिकन को अच्छे से यहाँ पर भूनना है। तो देख लीजिए हल्दी पाउडर हमने डाल दिया है इसके अंदर और नमक भी हमने डाल दिया है। तो बहुत ही अच्छे से हमें इसे फ्राई करना है। तो गैस को मीडियम फ्लेम पर रहने दीजिए और बहुत अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो इतना ज़बरदस्त, इतना टेस्टी ये चिकन लगता है फ्रेंड्स खाने में, बस आप खाते रह जाओगे। तो ये भूनते भूनते ये टेंडर हो जाता है फ्रेंड, फिर भी थोड़ा सा पानी डालकर हमें इसे टेंडर करना है। तो थोड़ा सा इस तरह से आपको अगर खाना हो ना तो इस तरह से भी आप खा कर देख लीजिए, बहुत ही मज़े का लगता है ये चिकन, क्योंकि भूनते भूनते ही आधा टेंडर हो जाता है। लेकिन हमें हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब टेंडर पसंद किया जाता है ना, तो हम उस तरह से टेंडर कर लेते हैं। इस समय आप इसको इस तरह से भून लिया ना आपने तो इस तरह से भी आप इसको एंजॉय कर सकते हो, खा सकते हो, बहुत मज़े का लगता है फ्रेंड्स। लेकिन मेथी की भाजी के साथ में हम बना रहे हैं ना तो इसका टेस्ट और भी दुगना हो जाता है फ्रेंड्स। तो देख लीजिए, बहुत अच्छे से हमने इसको भून लिया है और यहाँ पर हमने एक कप पानी ऐड किया है। अब इतने पानी में ये बहुत अच्छे से टेंडर हो जाएगा, हमारा चिकन गल जाएगा, क्योंकि हमको ज़्यादा इसको ड्राई नहीं करना है, थोड़ा सा पानी इसके अंदर हम रहने देंगे और ढक कर इसको हम टेंडर कर लेंगे। तो बहुत ही जल्दी से यह टेंडर हो जाएगा। तीन से चार मिनट ही हम इसको रखेंगे मीडियम फ्लेम पर। तब तक हम आपको भाजी दिखाते हैं किस तरह से धोना है। चलिए इसको ढक कर रख देते हैं और भाजी देख लेते हैं किस तरह से धोना है। तो देख लीजिए, एक घंटा आधा घंटा पहले ही आप इस तरह से पानी में डाल कर रख दीजिए भाजी। अगर आप बना रहे हो ना तो पहले से ही ज़्यादा पानी में इस तरह से डाल कर रख दीजिए। अभी बारिश के मौसम में बहुत मिट्टी लगी हुई होती है भाजी को और वो नीचे बैठ जाती है मिट्टी। तो इस तरह से आप भाजी जब भी धो रहे हो ना तो बड़े से बर्तन में ज़्यादा पानी में उसको धोया करें और पहले से ही पानी में डाल कर रखा करें। तो उससे क्या होता है, सभी मिट्टी मतलब भीग कर नीचे बैठ जाती है, छूट जाती है भाजी से, पत्तों से अलग हो जाती है वो। तो चार से पाँच पानी से आप धो लीजिए, मिट्टी देख लीजिए। तो इस तरह से आप ध्यान से भाजी को धोया करें, एक या दो पानी से मत धोया करें, तीन चार पानी से धोया करें तो सब मिट्टी उसकी निकल जाती है। तो हमारे तरीके से आप एक बार ट्राई करके देख लीजिए, हमारे तरफ से आप लोगों के लिए टिप्स है ये। तो यहाँ पर देख लीजिए, चिकन भी बहुत अच्छे से टेंडर हो चुका था, हमने इसका ढक्कन हटा दिया है और यहाँ पर हम भाजी ऐड कर दिए हैं। तो दो मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए भाजी को, क्योंकि भाजी भी अपना पानी रिलीज़ करती है ना। तो दो मिनट आप चम्मच मत चलाइए, दो मिनट के बाद यहाँ पर हम चम्मच चला रहे हैं इसके अंदर, आप देख लीजिए और कितना पानी भाजी भी रिलीज़ करती है। तो उतने पानी में भाजी हमारी बहुत अच्छे से गल जाती है, टेंडर हो जाती है और चिकन तो हमारा टेंडर हो ही चुका है फ्रेंड्स। इतनी मज़ेदार लगती है नहीं भाजी। और थोड़ा सा पानी डालकर जो हम चिकन को टेंडर करते हैं ना तो उसका सूप निकल कर आता है। तो पूरा उसको ड्राई नहीं करना है, सूप थोड़ा सा रहने देना है, इस चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखिए, पूरा ड्राई नहीं करना है, क्योंकि भाजी का पानी जो निकलता है और चिकन का जो सूप होता है ना, वो दोनों मिक्स होने के बाद ही भाजी में इतना ज़बरदस्त टेस्ट आता है ना फ्रेंड्स। तो पूरा पानी आपको ड्राई नहीं करना, इस चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखिए। ये हम टिप्स दे रहे हैं आपको हमारी तरफ से, हम इसी तरह से बनाते हैं फ्रेंड्स, बस मज़ा आ जाएगा आपको भाजी खाकर। तो तीन से चार मिनट में पानी इसका ड्राई हो जाएगा। फुल मीडियम के बीच इसको रहने दीजिए फ्लेम को और इसका पानी ड्राई कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करते हुए इसका पानी ड्राई कर लीजिए। तो फटाफट ये हमारी भाजी बनकर तैयार हो चुकी है, माशाल्लाह, आप देख लीजिए। तो चलिए, रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आई हो ना, प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, आपके फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं हम बहुत जल्द इंशाल्लाह, तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।